असलाम लेकुम वेकम बैक टो माई चानल आई होप आप सब बिल्कुल ठीक ठाक हैं और आज का व्लॉक स्टार्ट करी हूं मैं मॉर्निंग के टाइम से यहां पे सुबह सुबह बन रहे थे पराथे और यह कड़ी आई थी गरम-गरम नानी के घर से तो बस यहां पे अभी हम और इस कड़ी के साथ इंजॉय करेंगे तो आज सुबह सुबह हम इसले उड़ गे थे क्योंकि आज हमने जाना था डॉक्टर के पास जिसके लिए मैं पाकिस्तान आई थी अपना प्रॉपर यहां पे मेडिकल चेक अप करवाने क्योंकि सर्जिरी के बाद मैंने आप लोग जिसकी वेज़ा से हम लोग काफी परिशान थे और हमने यही सोच था कि हम पाकिस्तान में अपना प्रॉपर चेक अप करवाएंगे और उसके लिए मैं आज आई थी शिफा इंटरनाशनल मैंने पाकिस्तान में बहुत से गाईनी की डॉक्टर्स को चेक करवाया लेकिन इस और हॉस्पिटल भी बहुत नीट अंड क्लीन था लेकिन अब यह टेस्ट की रिपोर्ट्स आएंगी तो भी पता चलेगा कि असल प्रॉब्लम है क्या तो उसके बाद बस हम लोग चले गए थे तैजीब क्योंकि हमें यहां पे शाम हो गई थी और पूरा देनी हमारा डॉक किया था और बहुत टाइम से हम लोग ट्राइ कर रहे थे कि हम यह पीजा भी खाएं लेकिन बेको मोका नहीं मिर रहा था तो आज बस अम लोग यहां पे आए हैं और यह अपनेक्स डे का क्लिप है और आज हम जा रहे थे डॉक्टर के पास क्योंकि आज मेरी अल्ट्रा साउंडर कुछ टेस्ट की रिपोर्ट आनी थी डॉक्टर ने मुझे वैसे भी एक्जामिन किया था और मैं भी वो सोच रही थी कि शायद यह हर्णिया हो लेकिन अफर सरजिरी कभी कभा हर्णिया भी हो जाती हैं लेकिन ऐसा कुछ नहीं था डॉक्टर के पास में जादा वीडियो तो नहीं बना सकी लेकिन अल्टर साउंड रिपोर्ट से ऐस सच कुछ समझ नहीं आ रही थी और यही डॉक्टर बता रही थी कि में भी मुझे बहुत स्रॉंग इंफेक्शन हुआ वा है और सरजरी के बाद इंफेक्शन भी हो जाते हैं लेकिन कम से कम हम इस बाद पर रिलाक्स हो गए थे कि कुछ और बड़ा प्राबलम नहीं है यह दुबारा से सरजरी नहीं होनी पड़ेगी क्योंकि मैं अलर्डी रिकवर नहीं होई थी और अभी दुबारा से सरजरी मेरे ले करवा लेना बहुत मुश्किल था तो बस उसके बाद हम काफी रिलाक्स हो गए जब मुझे ये पता चला कि अब सरजरी तो नहीं होनी बस कुछ मेडिकेशन्स रॉक्टर ने दे दी थी और मजीद और कुछ टेस्टिंग ताके मैं अपनी बाकी सारी चीजों को नॉर्मल क कर सकूं कि अभी तक मुझे इतना पेइन क्यू है और उसके बाद आज हम लोगों ने प्लाइन किया हुआ था कि हम लोग हाई टी भी जाएंगे फैमिली के साथ और खाला की फैमिली के साथ आज हम लोगों ने जाना था तो मैं अपना सारा मेक अप और सब चीजें बैग मे ले आई थी और अब मैं यहाँ पे रेडी हो रही थी पाकिसान में बहुत ही मज़ेका था और आज की हाई टी भी बहुत अच्छी थी इन्होंने मैन्यू में थोड़ी सी चेंजिस करके इसका रेट काफी जादा कर दिया है आई थिंक की ट्विंटी एट प्लस था और काफी जादा है एक हाई टी के लिए लेकिन अब पाकिसान में हर हाई टी काफी एक्स्पेंसिव हो चुकी है हमारी फैमली ने आने में तो काफी देर लगा दी तब तक हम अपना फूट स्टार्ट कर चुके थे और स्वीट्स में मैं आपको दिखा देती हूँ अच्छा वराइटी बहुत जादा थी और टेस्ट भी बहुत अच्छा था तो नॉर्मली अब पाकिसान में हाइटी के रेट्स वैसे भी काफी भड़ चुके हैं महगाई की वज़ा से लेकिन इनका जो फूट टेस्ट था वो मुझे बहुत अच्छा लगा था हाइटी के बाद हम लोग आ गए थे गीगा मॉल और यहां पे मुझे गुल आहमत से कुछ बैट शीर्स और कमफर्टर लेना था वैसे तो मैं राबी सेंटर और नॉर्मल शॉप से हीर कमफर्टर लेती थी लेकिन वो काफी ज़ादा खराब हो जाते थे तो मैंने सुच रहा कि इस बार मैं गुल आहमत का लेकर ट्राय करती हूँ इसका भी फुल रिव्यू मैं आपको रियाद जाके दूँगी कि ये कैसा सा कमफर्टर था और इस जूलरी बॉक्स की वेजा से मुझे काफी जादा फाइदा हुआ है कोई भी चीज मुझे निकालनी हो बहुत एजिली क्योंकि लास्ट राइम मैं इसाह के पाउचेज में अपनी जूलरी लेके आती थी और बहुत मश्किल होती थी हर चीज मुझे मैनेज करने में आपके में आराम से अपनी रिंग सेलेक्ट करती हूँ जो भी एरिंग्स हैं और इसके नीचे मैं अपने कुछ ब्रेसलेट रखे हुए है तो बस जो भी चीज मुझे चाहिए होती है बहुत एजिली मुझे मिल जाती है तो यह बहुत अच्छा है शीन से आपको बहुत 5 रियाल इसकी प्राइस है तो अभी आज के लिए मैंने ब्रेसलेट लिया था यह मैंने वो लिया है डिसाइड किया है और साथ यह वले मैं सोच हुए हूँ कि एरिंग सपैंज यह मेरे ड्रेस से थोड़े मैच हो रहे हैं और साथ अपना यह बला नेकलेस पैंड के जाओं अपने आज के नए डिसाइट की हैं और अभी सबसे पहले मैं अपनी स्किन केर करी हूँ जिसमें मैं अपनी चीजे ले के आए हूँ कुछी चीजे में लाई हूँ इसमें सीरम्स है एसन्स है बस यह यूज़ करूँगी और सबसे द्रूरी है सनब्लोक तो इन सारी चीजों से बस अभी में रेडी होती है पाकिस्तान इस बर हम लोग बहुत ही कम टाइम के लिए आये थे और मैंने आप लोगों को बताया था अपनी वीडियो में कि हम लोगों ने डिसाइड यही किया था कि अगर तो मुझे मेडिकल के लिए रुकना पड़ गया तो मैं पाकिस्तान रुक जाओंगी लेकिन क्योंकि अब मेडिकल की तरफ सी के बात तो क्लियर थी कि मुझे किसी सरजरी की जूरत नहीं है सिर्फ थोड़ी सी मेडिकेशन्स की जूरत है तो इस विज़ा से हम काफी रिलाक्स होगे अब अपने बाकी प्लान्स कर रहे थे और आज खाला ने बलाया वा था हमें चाय पे पाकिस्तान में टाइम इस दवा बहुत ही तेजी से गुज़र रहा था और जब आपके दिन कम होते हैं तो आपके लिए मैनेज करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है बस मैं एक घंटा ही रुकी खाला की तरफ क्योंकि सुस्राल के साथ कोई कमिट्मेंट थी उन लोगों के साथ हमें जाना था कहीं और सुस्राल के साथ जो दावत्स पे मैं जा सकी हूँ वहाँ पर मैं वीडियो बिलकुल नहीं बना सकी हूँ और इसके बाद हम लोग अपने फेवरिट स्पॉट पर आ गए थे चाही पीने I hope कि मेरी आज की वीडियो भी आप लोगों को अच्छी लगी होगी Thanks for watching, Allah Hafiz